नमस्कार दोस्तों, मैं गुलशन सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं SSC MAKER में। कैसे हैं सारे बच्चे? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। तो आप सभी लोगों को जिसका इंतजार था SSC CGL 2024 वैकेंसीज का, और उसके साथ भी वैकेंसी यानी कि जो पहले हम लोग सोच रहे थे कि हो सकता है चुनाव के बाद वैकेंसी कम हो जाए, उसके बाद वैकेंसी कम आने लगे, पता नहीं कब पेपर होगा क्या होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है। आप सभी बच्चे देखेंगे एक बम्पर वैकेंसी आपको देखने को मिली है। ठीक है, आप अगर पहले जाएंगे, जैसे 2022 का जो वैकेंसी था उसको छोड़ दीजिए, उससे पहले कितनी वैकेंसी आ रही थी? उससे पहले साढ़े सात हजार, सात हजार, आठ हजार ऐसे वैकेंसी आया करती थी। 2020 सीजीएल से मेरा सिलेक्शन हुआ था, उस समय भी साढ़े सात हजार वैकेंसी थी, ठीक, जो बाद में बढ़ के आठ हजार हुई। और इस समय जो आपकी वैकेंसी आई हुई है, और ये आपकी वैकेंसी शुरू में ही सत्रह हजार सात सौ सत्ताईस है, और इसके आगे और भी बढ़ने के चांसेस है। हो सकता है ये वैकेंसी आपकी बीस हजार के प्लस चले जाए, इसमें कोई डाउट नहीं है। आगे चल के वैकेंसी बढ़ेगा। जैसे हमने देखा जीडी की वैकेंसी आपकी डबल हो गई, एएलपी की वैकेंसी डबल हो गई, ट्रिपल हो गई, टेक्नीशियन की वैकेंसी बढ़ी, तो इसकी वैकेंसी भी आपकी बढ़ेगी। और सबसे अच्छी बात जो एसएससी एग्जाम्स की होती है, मैं आपसे कहता हूं कोई भी बच्चा अगर वनडे एग्जाम की तैयारी करता है तो उसे SSC CGL की ही तैयारी करनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि इससे आप सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस भी दे सकते हैं, अदर एग्जाम्स, रेलवेज के सारे एग्जाम आपके सारी की सारी चीजें एसएससी में कवर हो जाती हैं। सबसे बढ़िया चीज, हर साल आपकी वैकेंसी होगी, हर साल आपको दो तीन पेपर देने को आराम से मिलता है, ठीक है। तो वैकेंसी आया है, एलिजिबिलिटी क्या होती है, Syllabus क्या होता है, क्या age limit क्या होती है, qualification क्या होता है, हर चीज बिल्कुल डिटेल से जानेंगे। अगर कोई बच्चा बिल्कुल फ्रेशर भी होना इस क्लास में, जो सोच रहा है कि इस बार मैं सीजीएल का फॉर्म भरूं या फिर इस साल ग्रेजुएशन खत्म हो जाएगा तो अगले साल मैं सीजीएल का पेपर दूंगा, उन सभी बच्चों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण आपको सारी जानकारी एकदम डिटेल में सारी चीजें मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं SSC CGL 2024, इसकी जो वैकेंसी आती है हर साल आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा। सीजीएल मतलब कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन। अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं, ठीक, तब आप इस फॉर्म को भरते हैं। ग्रेजुएशन नहीं किए हैं, ट्वेल्थ पास है तो आप सीएचएसएल के फॉर्म को भरते हैं, और अगर टेंथ पास है तो आप उस समय एमटीएस के फॉर्म को भरते हैं, ठीक है। अगर मैं सीजीएल की बात करूं तो सीजीएल का फॉर्म आपका एसएससी के वेबसाइट पर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। इसमें जो आपका आया हुआ है ये 2024 का आपका फॉर्म है, ठीक है, 2024 का फॉर्म है। क्या क्या चीजें इसमें होंगी आपको बता दे तो ये 24 जून को फॉर्म आया हुआ है। ये फॉर्म 11 जून को आने वाला था, लेकिन थोड़ा सा डिले हुआ है, बहुत ज्यादा डिले नहीं हुआ है।
बस फॉर्म में डिले हुआ है, बाकी प्रोसेस अपने समय पर चलने वाला है। जैसे 24 जून से लेके 24 जुलाई तक, यानी एक महीने का समय आपको यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए दिया जाएगा। लेकिन सारे बच्चों को मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं, ये बहुत बार हो चुका है। अब इस बार आप सभी लोग गलती मत करिएगा। बच्चे लास्ट डेट का वेट करते हैं कि 24 जून है ना तो 24 जुलाई, सॉरी 24 जुलाई है तो 24 जुलाई को ही फॉर्म भरेंगे, 20 जुलाई को फॉर्म भरेंगे। नहीं, आप कोशिश करिएगा 10 जुलाई से पहले, ठीक है, बिफोर 10 जुलाई, 10 जुलाई से पहले आपका फॉर्म भर गया हो। इसके बाद इसका वेबसाइट नहीं चलेगा। एसएससी का वेबसाइट हो सकता है 10 जुलाई के बाद चलना बंद हो जाए, आप फॉर्म को ना भर पाए। कितने भी तैयार हो, कितनी भी तैयारी कर रखे हैं, फॉर्म नहीं भरेंगे तो उसका कोई मतलब नहीं है। शुरुआती दिनों में फॉर्म भरिए, उसके बाद आप अपने तैयारी पर लग जाइए, ठीक। यहां तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। इसके बाद ये आपको सीधे हम एग्जाम पर आते हैं। करेक्शन विंडो क्या है, ध्यान से फॉर्म भरना है ताकि करेक्शन की नौबत ना आए, ठीक। इसके साथ सितंबर अक्टूबर पहले से ही था, सितंबर अक्टूबर के महीने में पेपर होगा, तो सितंबर और अक्टूबर में पेपर होगा टीयर वन का एग्जाम। टीयर वन सिर्फ आपको क्वालिफाई करना होता है। उसके बाद दिसंबर के महीने में यहां पर टीयर टू का भी एग्जाम हो जाएगा। पहले आपका नवंबर दिसंबर में जीडी का एग्जाम होना था, ठीक है, लेकिन दिसंबर में अब जीडी का एग्जाम तो जनवरी फरवरी चला गया है, तो आपका दिसंबर में सीजीएल टीयर टू एग्जाम हो जाएगा। एक दो दिन में सारा पेपर आपका हो जाता है, ठीक है। तो बहुत बड़ा स्लॉट नहीं चाहिए, दिसंबर में आपका हो सकता है शुरू में हो जाए, हो सकता है लास्ट में हो जाए। दिसंबर आपको समझिए एक दिसंबर से आपको तैयार रहना है मेंस के लिए और एक सितंबर से आपको तैयार रहना है प्री के लिए, ठीक है। ये है आपका क्या फॉर्म आया है, कितने दिन तक भरना है, क्या है। अच्छा, अब इसमें बात करें तो सीजीएल जैसे अगर कोई बच्चा गांव का है, कहीं का भी आपको, आप तैयारी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी में जाना चाहते हैं, ठीक है, तो सीजीएल से बेहतर जॉब आपको दूसरा नहीं मिलेगा। मैं आपको पीसीएस यूपीएससी की बात नहीं कर रहा हूं, वनडे एग्जाम जिसमें आप math, reasoning, GS, English, Hindi हो तो हिंदी, या फिर ये सारी चीजें पढ़ के आप सिलेक्शन ले सके, तो सबसे बेस्ट एग्जाम होता है एसएससी सीजीएल का। बहुत अच्छे पोस्ट पर आपको सर्व करने का मौका मिलता है यहाँ पर। देखिए, चार कैटेगरी में यहाँ पर पोस्ट को डिवाइड किया जाता है। सबसे पहला जो कैटेगरी आता है ये होता है पे लेवल सेवन। इसमें देखेंगे तो ग्रुप बी और ग्रुप सी के सब में पोस्ट है, क्योंकि ग्रुप डी आपको सिर्फ रेलवे में देखने को मिलता है, इधर आपको ग्रुप डी देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। सबसे पहला यहां पर होता है पे लेवल सेवन। अब इसकी सैलरी के हिसाब से आप अगर मोटा मोटी समझे तो सैलरी के हिसाब से इसकी कैटेगरी डिवाइड की गई है। पे लेवल सेवन है, इसमें आपका चौवालीस हजार नौ सौ से एक लाख बयालीस हजार आपका एक लाख बयालीस हजार चार सौ बेसिक पे है। अगर आप किसी बच्चे से पूछेंगे ना कि सीजीएल की तैयारी करते हैं किस पोस्ट के लिए कहते हैं, तो हर एक बच्चा आपको जवाब देगा हम इन पोस्ट के लिए तैयारी करते हैं। ठीक है, कुछ बच्चे यहाँ पर तैयारी करते हैं सिर्फ और सिर्फ नौकरी पाने के लिए, लेकिन जो बच्चा वाकई सीजीएल में लगा है, सीजीएल को बहुत अच्छे से जानता है, तो उसका टारगेट रहता है ये सारे पोस्ट जो रहते हैं, क्योंकि जो इनकी सैलरी है ना, ये सैलरी आपको यहाँ पर 80 से पचासी हजार के करीब में सैलरी आपकी जाती है। ठीक है, ये सैलरी आपको मिलता है पर मंथ। ठीक, ये है आपका छियालीस सौ ग्रेड पे की बात मैं कर रहा हूं। पोस्ट कौन से आते हैं, तो इसमें आपको असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर बनने का मौका मिलता है, और कहां पर, मिनिस्ट्रीज में, जैसे आपका विदेश मंत्रालय है, गृह मंत्रालय है, केंद्रीय सचिवालय है, ठीक है, ये बहुत सारी मिनिस्ट्रीज है, छोटे छोटे अदर मिनिस्ट्रीज है, जिसमें आपको यहाँ पर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर बनने का मौका मिलता है। साथ में इंस्पेक्टर की जो आपने पोस्ट देखी है ना, एक्साइज के इंस्पेक्टर होते हैं, इनकम टैक्स के इंस्पेक्टर होते हैं, सीबीआई के सब इंस्पेक्टर होते हैं, तो वो सारे के सारे पोस्ट आपके इसी में आते हैं छियालीस सौ ग्रेड पे के अंदर। ठीक है, कुछ बच्चे तैयारी करते हैं सिर्फ नौकरी चाहिए, कुछ बच्चे तैयारी करते हैं नहीं ये हमको इंस्पेक्टर बनना है, हमको असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर बनना है, गृह मंत्रालय में जाना है, तो हमको विदेश मंत्रालय में जाना है, ये सोच के कुछ बच्चे तैयारी करते हैं। और आप भी अगर तैयारी पर लगे हैं तो अपने पोस्ट को डिसाइड करिए किस पोस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं और उस पर आप अपने तैयारी को स्टार्ट करिए। ठीक है, इसके बाद आते हैं तो इस पे पे लेवल सिक्स होता है, इसमें आपके कुछ पोस्ट होते हैं, इसमें आपको बता दूं इसकी सैलरी आपकी साठ से पैंसठ हजार के करीब में बनती है। ठीक है, ये सारे के सारे पोस्ट आपके ग्रुप बी के ही हैं। ठीक है, इसमें जैसे एक डीए का पोस्ट है जो कि बहुत फेमस है, अभी जो आपका एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट है सीबीआईसी में, ये भी आपका फेमस पोस्ट है। ठीक है, इसमें आपके सैलरी आपकी साठ से पैंसठ हजार यहां पर बनेगी। ठीक, लेकिन इंस्पेक्टर वगैरह के जो भी पोस्ट है ना सब इसी में आते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद आता है पे लेवल फाइव, ऑडिटर्स, अकाउंटेंट्स, ये जो पोस्ट होते हैं ये सारा आपका पे लेवल फाइव में आता है। इसकी सैलरी आपकी करीब पचास से पचपन हजार के करीब में जाती है। ठीक है, पचास से पचपन हजार। और इसके बाद आ जाते हैं पे लेवल फोर में, जिसमें पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट, जो कि पहले सीएचएसएल के थ्रू होता था, लेकिन अब ये आपका सीजीएल के थ्रू इसमें भर्ती होती है। इसके बाद टीए, इनकम टैक्स और आपका सीबीआईसी और सीबीडीटी, इनकम टैक्स और एक्साइज के जो टीए होते हैं ये आपके इसमें आते हैं। ठीक है, इसकी भी सैलरी आपकी चालीस से पैंतालीस हजार के करीब बन जाती है। ठीक, तो आप यहां पर ओवरऑल जब देखेंगे ना तो आप समझिए चालीस हजार से ऊपर और अस्सी नब्बे हजार तक महीने में कमाने का मौका है। अब एक गांव का बच्चा है, किसी किसान का बच्चा है, चाहे आप बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं, आपके पास क्या है, एक फॉर्म भरना है सौ रुपए का, ठीक है, इसके साथ छह सात महीने लग के तैयारी करना है, बहुत बेहतरीन ढंग से आपको तैयारी करना है, तब जाके आपके पास मौका रहता है इन सारे पोस्ट में से जहां चाहे वहां जाने का मौका रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या चाहिए, बस आपको अच्छे से मेहनत करना होगा। फॉर्म का रेट भी बहुत सस्ता है, सौ रुपया में फॉर्म भरा जाता है, ठीक है, लेकिन जो आपकी मेहनत है ना, कम से कम छह सात महीने तक लगातार आठ नौ घंटा पढ़ेंगे तब जाके आप इस पोस्ट को कर पाते हैं। और बहुत आसान है इसको करना, बहुत आसान। ऐसा भी नहीं है कि बहुत बड़ी चीजें कुछ पूछी जाती है, नहीं, मैं खुद इसमें सेलेक्टेड हूं, मुझे पता है, मेरा पहले अटेम्प्ट में, दूसरे अटेम्प्ट में सब जगह सिलेक्शन हुआ, ठीक है। तो ये मैं बता सकता हूं आसान है। कई बच्चों को लगता है सर आप तो सिलेक्टेड है, आपको आसान लगेगा, तो जब आपके दौर में थे ना, हम भी तैयारी करते थे, तो हमारे लिए भी बहुत मुश्किल था ये, कैसे होगा क्या होगा, इतना बड़ा Syllabus है। लेकिन जब एक पैटर्न से आप आराम आराम से चीजों को करने लगेंगे ना, एक पैटर्न में आपको फॉलो करना है, ये नहीं कि कुछ यहां से पढ़ लिए कुछ वहां से पढ़ लिए, नहीं, बिल्कुल जब पैटर्न में इन चीजों को पढ़ेंगे ना तो धीरे धीरे तीन चार महीने के बाद आपको लगेगा अच्छा ये तो सारी चीजें हमको समझ में आने लगी हैं, हम भी इसको करने लगे हैं। प्रैक्टिस वगैरह करके धीरे धीरे सारी चीजें आपकी इंप्रूव हो जाती हैं और पांच से छह महीने में आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि अब हम भी इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। आयु सीमा के बारे में बता दें तो यहां पर एक आठ दो हजार चौबीस से आपकी आयु काउंट की जाएगी, ठीक। इसमें देखिएगा जो आपको मैंने बताया ना, जैसे ये ग्रुप सी के जो पोस्ट हैं इनकी एज लिमिट 18 से 27 साल तक की होती है, ठीक है, लोअर 18 साल और मैक्सिमम आपकी 27 साल। और ये जो पोस्ट होते हैं जो लेवल सिक्स और लेवल सेवन के हैं, इसका जो एज ग्रुप होता है ये 18 से, यहां पर ये 20 से 30 का है ऊपर वाले पोर्शन में, और नीचे वाले कुछ पोर्शंस में आपके 18 से 30 के हैं। मतलब मिनिमम एज आपकी 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी 30 साल होनी चाहिए, वो भी मैं बता रहा हूं अनरिजर्व के लिए, ठीक है, जो जनरल कैटेगरी से आते हैं बच्चे उनके लिए। बाकी अदर बच्चों के लिए आपको यहां पर 5 साल एस सी एस टी, 3 साल ओबीसी और जो आपके हैंडीकैप वगैरह होते हैं उनको अदर्स और भी एज रिलैक्सेशन, साथ में एक्स सर्विसमैन को 3 साल का यहाँ पर एज रिलैक्सेशन मिलता है, ठीक है। तो आप अपना एक बार मिला लीजिएगा आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, टेंथ के मार्कशीट पे जो डेट ऑफ बर्थ लिखा है, तो अगर आपका देखिएगा दो आठ उन्नीस सौ सत्तानवे के पहले का ना हो, ठीक है। और यहां पर अगर आगे बढ़ेंगे जो 18 से 32 साल का भी इसमें एक पोस्ट है, देखिएगा एक आपका पोस्ट होता है जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर, ये 18 से 32 का होता है। 18 से 30 वाले की बात करें तो एक आठ दो हजार छह, ठीक है, दो आठ उन्नीस सौ चौरानवे से लेके एक आठ दो हजार छह के बीच में आपका जन्म हुआ होना चाहिए। ठीक है, अगर 94 के पहले का जन्म है और यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तब आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। मोटा मोटी 18 से लेके 30 साल के बीच में आपका एज होना चाहिए, इससे ना ही ज्यादा हो और ना ही इससे कम हो। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना कि अभी ट्वेल्थ क्लास में होते हैं, उनके अंदर भी होता है कि सर हमको भी फॉर्म भरना है। ठीक है, तो आपको थोड़ा सा इंतजार करना होगा। जो बच्चे अभी ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में हैं, ठीक है, तो फाइनल ईयर वालों को तो चांस मिलता है, लेकिन जो अभी थर्ड ईयर में गए हुए हैं, ठीक है, जो अभी गए हैं उनका अभी इस साल चाहे जाएंगे, ठीक है, उनको चांस अगले साल मिलेगा। लेकिन तैयारी करने का सबसे बेहतर समय होता है जब आप लास्ट ईयर में होना, तभी से तैयारी को शुरू कर दीजिए। जैसे ही आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होगा, हो सकता है उसके छह सात महीने के बाद आपके पास एक बहुत अच्छी जॉब हो। मैं अच्छी जॉब की बात नहीं कर रहा हूं, एक बहुत अच्छी जॉब आपके पास होगी। ठीक है, तो यहां पर qualification की बात कर दे तो qualification देखिए एकदम बेसिक में समझिए, qualification आपका होता है ग्रेजुएशन, आप ग्रेजुएट होने चाहिए। ठीक, आप सब्जेक्ट कोई मैटर नहीं करता है कि सर हम बीटेक कर लिए हैं, सर हम बीएससी किए हैं, सर हम बीकॉम किए हैं, कुछ नहीं। ग्रेजुएट आप हैं, कोई भी सब्जेक्ट हो, कुछ भी मैटर नहीं करता है, ग्रेजुएट हैं आप फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक, जैसे इसमें कुछ पोस्ट आती हैं, जैसे एक जेएसओ होता है, स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर होता है, तो इनमें अलग से qualification की भी रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि इनका काम भी थोड़ा सा अलग होता है, तो इसमें अलग से रिक्वायरमेंट होती है। ये पीडीएफ आपको SSC maker के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, वहां से अगर किसी को जेएसओ का फॉर्म भरना है ना और स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर का, तो एक बार आप यहां पर qualification उसका देख लीजिएगा। बाकी ग्रेजुएट हैं तो सीजीएल का फॉर्म भर दीजिए। ऐसा नहीं है कि सारा पोस्ट यहां चला जाएगा। जैसे अगर 17,700 पोस्ट आया है तो मुश्किल से 1000 पोस्ट इधर होगा, बाकी के 15-16,000 पोस्ट ग्रेजुएट वालों बच्चों के लिए, ठीक है, जो ग्रेजुएशन कर रखे हैं उनके लिए, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो आगे आप सारे बच्चे देखेंगे, आपको मैंने बताया कि बहुत बढ़िया मौका होता है, आप किसी अगर अच्छे बहुत अच्छे बैकग्राउंड से नहीं है, ठीक है, एक नॉर्मल फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो आपको खर्च क्या करना है, सौ रुपए इसका फी भरना है, एप्लीकेशन फी सौ रुपए, और उसके बाद सब आपके हाथों में है कितना मेहनत आप करते हैं। जितना ज्यादा आप मेहनत करेंगे उतना बेहतर रिजल्ट परिणाम आपको कुछ दिनों के बाद देखने को मिलेगा। ठीक है, देखिए बहुत से बच्चे हैं, चाहे हम लोग के पास है क्या, अपने पास ना ही कोई बहुत बड़ी संपत्ति है, ना ही कोई इंडस्ट्री है, ना कुछ है। ठीक, बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि उनके पास ग्रेजुएशन तक करने का, जैसे कहीं कॉलेज में जाके पढ़ने का इतना फीस नहीं होता है, कहीं बाहर से फॉर्म भरते हैं, ग्रेजुएट हो जाते हैं, ठीक है, उसके बाद घर में बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं। तो सबसे बढ़िया मौका है, मैं आपको अभी भी कहता हूं कि अगर आप अभी शुरुआत भी कर रहे हैं ना कि सर मैं सोच रहा हूं अगले साल फॉर्म को भरूंगा, ठीक है, अभी मैं फाइनल ईयर में हूं, मुझे अगले साल ये फॉर्म भरने को मिलेगा, तो आपके लिए सबसे बेहतर समय है आज से तैयारी स्टार्ट कर लीजिए। ठीक है, आज से तैयारी स्टार्ट कर लीजिए, आप इन दिनों में बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगे।
ठीक, तो थोड़ा सा समय तो लगता है, समय आपको कहीं भी इन्वेस्ट करना पड़ेगा और छह सात आठ महीना कोई बहुत बड़ा समय नहीं होता है। ठीक है, तीन साल हमको लगता है ग्रेजुएशन करने में, तीन साल ग्रेजुएशन करने के बाद भी तीन साल कहीं चार साल ये नहीं श्योर होता है कि नौकरी मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ठीक है, लेकिन छह सात आठ महीना यहाँ पे पढ़ लेने से कम से कम इतना तो आपके अंदर खुद कॉन्फिडेंस हो जाएगा कुछ दिन के बाद कि हाँ मेरा सिलेक्शन हो सकता है और बहुत अच्छे से आप सिलेक्शन ले लेंगे, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। मुझे कभी किसी बच्चे पे डाउट नहीं रहा है कि ये बच्चा सिलेक्शन नहीं ले पाएगा, चाहे इसका सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं। मैं बस एक चीज जानता हूं, अगर लगातार कोई अपना आठ घंटा देता है, ठीक है, लगातार, ऐसा नहीं कि दस दिन पढ़े उसके बाद तीन दिन का ब्रेक ले लिए, नहीं, लगातार अगर आप डेली पढ़ते हैं छह सात आठ महीना, बस इतने में सिलेक्शन हो जाता है। ठीक है, देखिए एग्जाम कैसे होता है, दो फेज में एग्जाम होगा, पहले टीयर वन होगा, उसके बाद टीयर टू होगा। टीयर वन में बहुत ज्यादा भीड़ होती है, इस फॉर्म को भर दिया जाएगा। आप देखिए तीस से पैंतीस लाख बच्चे इस फॉर्म को भरेंगे। ठीक है, पेपर देने जाएंगे, इसमें से मुश्किल से पंद्रह से बीस लाख बच्चे इसमें पेपर देने जाएंगे। ठीक है, तो कुछ भीड़ आपको फालतू की भी दिखेंगी। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि बस ऐसे ही उठे चल दिए पेपर देने, कोई मतलब था नहीं। ठीक है, तो टीयर वन में पढ़े नहीं थे, अगली बार पढ़ लेंगे, बस आए थे पेपर देखने, क्या हम दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे। तो ये सारी चीजें अपने एक लिमिट तक तो सही है, लेकिन अगर जा ही रहे हैं तो बहुत अच्छे से पढ़ के जाइए, एकदम अच्छे से तैयार होके जाइए। ठीक है, टीयर वन एग्जाम होगा। टीयर वन एग्जाम में बस आपको क्वालिफाई होना है, एक कट ऑफ आपको लगेगा और कट ऑफ भी आपका डिपेंड करता है किस लेवल का पेपर आता है, उस हिसाब से लगता है। उससे ज्यादा नंबर है आप इसको क्वालिफाई कर जाएंगे। इसका मेरिट में कोई रोल नहीं है, पहले मेरिट में इसका रोल था, अब मेरिट में कोई रोल नहीं है। ठीक है, आएगा क्या इसमें? इसमें रीजनिंग आएगा, इसमें जीएस आएगा, इसमें मैथ्स आएगा, इसमें इंग्लिश आएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं ना, ये तीन चीज आपको हर एग्जाम में देखने को मिलता है। एसएससी के एग्जाम्स में आपको एक्स्ट्रा इंग्लिश देखने को मिलता है। ठीक है, आप रेलवे वगैरह का कोई भी पेपर उठा लीजिए, इंग्लिश नहीं आता है, लेकिन ये तीन चीज एकदम कंपलसरी आता है। ठीक, 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 25 25 25 और दो नंबर का एक क्वेश्चन, तो 50 50 नंबर ये हो गए। ठीक, कुल मिला के आएगा 200 नंबर का पेपर। ठीक, समय मिलेगा एक घंटा, एक घंटे में करने होंगे आपको 100 सवाल। ठीक है, एक घंटे में 100 सवाल, बिल्कुल, इसीलिए तो प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, सारा खेल यहाँ पर पहले कॉन्सेप्ट को सीखना है, उसके बाद उसको प्रैक्टिस करके अपने समय को घटाना है। ठीक, तो मैं छह सात आठ महीने क्यों कह रहा हूं, आप हो सकता है पांच महीने में कोर्स को खत्म करेंगे, बाकी के तीन महीना प्रैक्टिस कर करके अपने समय को कम करेंगे। ठीक है, आप हो सकता है सारे सवाल लगा ले रहे हैं, लेकिन समय मैटर करेगा और समय आता है सिर्फ समय काबू में आएगा प्रैक्टिस से। जितना प्रैक्टिस करेंगे ना उतना बेहतर आप बनते जाएंगे।
ठीक है, तो टीयर वन एग्जाम दे देंगे, रीजनिंग पढ़ेंगे, जीएस पढ़ेंगे, मैथ्स पढ़ेंगे, इंग्लिश पढ़ेंगे। इसमें डिटेल में भी हम आपको बता देंगे अगले किसी वीडियो में कि जीएस में क्या पढ़ना है, रीजनिंग में क्या पढ़ना है, मैथ्स में क्या पढ़ना है और इंग्लिश में क्या पढ़ना है। ठीक है, यहाँ का जो मैथ्स होता है ना, इसमें ध्यान रखिएगा, इसमें एडवांस मैथ भी आता है। एडवांस मैथ का मतलब होता है ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री, अलजेब्रा, ये सारी चीजें भी आती है। ठीक, तो बहुत से बच्चों को लगता है एडवांस मैथ बहुत टफ है, कुछ टफ नहीं है। एक बार पढ़ के तो देखिए, आपको इतने बेहतर ढंग से एडवांस मैथ पहले भी पढ़ाए हैं, अभी भी पढ़ाते हैं, इतना बेहतर ढंग से ना। और बहुत ऐसा नहीं है कि दो तीन महीने चार महीने तक आपको एडवांस मैथ पढ़ना है, कुछ नहीं। आप एक थोड़ा सा समय मुझे दे दीजिए, आप डेढ़ महीने का समय दीजिए, डेढ़ महीने का, उतने दिन में एडवांस मैथ आपका बहुत बेहतर बना देंगे, बहुत बेहतर। मैं ये नहीं कह रहा हूं आपको एडवांस मैथ सिखा देंगे, एडवांस मैथ आपका बेहतर बना देंगे। ठीक है, पूरे मैथ्स की जिम्मेदारी आप दे दीजिए, मैथ्स में आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगा। बात रही इंग्लिश की, इंग्लिश भी आप मुकेश सर की क्लास शुरू करिए, धीरे धीरे आप देखिए आपको सारी चीजें समझ में आने लगेंगी। ठीक है, और चाहे रीजनिंग हो, जीएस हो, कुछ भी हो, रीजनिंग आपको, रीजनिंग आप अजय सर से पढ़ लीजिए, देखिए कितना बेहतर आपको एकदम बेसिक से सिखा देंगे। ठीक है, तो हमारे पढ़ाने का हमेशा मोटिव यही रहा है कि बिल्कुल बेसिक से। ठीक, अगर कोई बच्चा शुरुआत भी कर रहा है ना, पहली बार भी सीख रहा है, तो हर चीज एकदम जीरो लेवल से सारी चीजें सीख जाए। ठीक है, और इसी के साथ आपको सारी क्लासेस कराते हैं हम लोग। ठीक, इसके बाद आते हैं टीयर टू। अब ये है असली खेल, यहां से होता है सिलेक्शन। सिलेक्शन आपका यहां से होगा। इसमें आएगा क्या, तो इसमें आएगा मेंटल एबिलिटी और रीजनिंग, यानी कि मैथ्स और रीजनिंग। एक घंटा पहले आपका मैथ्स रीजनिंग का पेपर होगा, तीस क्वेश्चन मैथ के रहेंगे, तीस क्वेश्चन आपके रीजनिंग के रहेंगे, साठ क्वेश्चन साठ मिनट। पहले क्या था, साठ मिनट और सौ क्वेश्चन हुआ करते थे टीयर वन में। ठीक है, टीयर वन में साठ क्वेश्चन सौ, सौ क्वेश्चन साठ मिनट रहेंगे, साठ क्वेश्चन साठ मिनट, हर क्वेश्चन तीन नंबर का, एक सौ अस्सी नंबर का मैथ्स। जैसे ही मैथ्स खत्म हुआ, रीजनिंग, सॉरी मैथ्स रीजनिंग खत्म हुआ, जीएस स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो इसमें जीएस और इंग्लिश होगा। पैंतालीस क्वेश्चन आपके रहेंगे इंग्लिश के और 25 क्वेश्चन रहेंगे जीएस के, कुल मिला के 70 क्वेश्चन और 70 तिया 210 नंबर, 180 नंबर यहां हो गया और 210 नंबर यहां हो गया। ठीक, अब जो भी है मैथ, रीजनिंग, जीएस और इंग्लिश के दम पे ही आपका सिलेक्शन होगा। ये तो हम टीयर वन में भी देखे थे, बिल्कुल जो Syllabus टीयर वन का है वैसा ही Syllabus, कुछ चैप्टर जुड़ते हैं, तीन चैप्टर मैथ्स में जुड़ते हैं और दो तीन चैप्टर आपके रीजनिंग में जुड़ते हैं, बाकी सारी चीजें सेम रहती हैं। जैसा आप वहां पर पढ़े हैं बस उसी को प्रैक्टिस में बनाए रखिए, यहां पर आपका मेंस आपका बहुत बढ़िया हो जाएगा।
ठीक, तो मेंस में अब यहाँ पर जितने नंबर आएंगे इसी हिसाब से पोस्ट बढ़ते हैं। आपने देखा ना level seven, level six, level five, level four, क्या था वो, ये नंबर आया। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे का आ गया 350 नंबर, 350 बहुत ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। किसी बच्चे का आया 330 नंबर, वो चला गया लेवल सेवन में, ठीक है। किसी बच्चे का आया 300 मान लीजिए 20 नंबर, वो चला गया लेवल सिक्स में। किसी का आ गया 319 नंबर, वो चला गया लेवल फाइव में। बहुत बड़ा गैप नहीं होता है, बहुत छोटा गैप होता है। इधर गैप थोड़ा सा बड़ा होता है और नीचे जैसे जैसे जाते हैं गैप छोटा होता जाता है। एक एक नंबर पे फिर से आपके पोस्ट खिसकने लगते हैं, हो सकता है दो तीन नंबर में पूरा सिलेक्शन आपका चला जाए, ठीक। इसीलिए प्रैक्टिस करना है और ज्यादा से ज्यादा चीजों को बहुत बढ़िया ढंग से पढ़ना है, ठीक। अच्छा, इसके बाद एक कंप्यूटर का पेपर होगा, इसमें 20 क्वेश्चन आएंगे तीन नंबर के और 60 नंबर का पेपर होगा। ये बस आपका क्वालिफाई होगा, इसको आपको क्वालिफाई करना होगा, ठीक। लेवल सेवन के कुछ पोस्ट है, ठीक है, लेवल सेवन के कुछ पोस्ट है, उसमें जाने के लिए इसमें थोड़ा सा मेरिट भी बनता है, तो इसको भी हम लोग पढ़ते हैं। मेंस के समय में इसको पढ़ते हैं, शुरू में नहीं पढ़ते हैं। मेंस में आपको पढ़ाया जाता है कंप्यूटर के बारे में, वहां पर ये चीजें आप सीखते हैं और फिर से मेंस में आसान आता है क्वेश्चन, बहुत टफ क्वेश्चन नहीं आता है। वैसे ये सारे क्वेश्चन आप जीएस में भी पढ़ते हैं कंप्यूटर के, अगर कोई बच्चा रेलवे वगैरह की तैयारी करता है तो, ठीक। कंप्यूटर हो गया, उसके बाद एक आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा सेम डे, एक दिन में ये सारा एग्जाम आपका चलेगा। इसमें फिर से आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। टाइपिंग भी आप प्री दे दिए हैं उसके बाद, या फिर आपको अभी से टाइपिंग का डर लगता है कि सर हम टाइपिंग नहीं कर पाएंगे, तो मैं आपसे बस यही करता हूं, पंद्रह मिनट सुबह में आप उठिए, पंद्रह मिनट टाइप कर लीजिए और पंद्रह मिनट शाम में कर लीजिए। बस ये पंद्रह पंद्रह मिनट टाइप करेंगे तो आपका ये टाइपिंग वाला झंझट भी खत्म हो जाता है। ये सब करने के बाद नंबर आता है। नंबर आने के बाद भी देख लीजिए प्रोसेस बहुत बेहतर है, बहुत छोटा सा प्रोसेस हो गया है, पहले तो बहुत इंतजार करना पड़ता था, ठीक है। तो नंबर आएगा, आपसे पोस्ट प्रेफरेंस भराना जाएगा कि कौन सा पोस्ट आपको चाहिए, कौन सा पोस्ट आप ऑप्ट करना चाहते हैं। आप पोस्ट प्रेफरेंस भरते हैं, फाइनल रिजल्ट आता है, उसमें आपका सिलेक्शन होता है नंबर के हिसाब से, ठीक है, आपके नंबर के हिसाब से पोस्ट बढ़ जाता है। उसके बाद फिर से आप जाते हैं अपने डिपार्टमेंट में ज्वाइन करते हैं, ठीक है। तो बहुत छोटा सा प्रोसेस है। अगर देखा जाए तो मैं आपको बता दूं, जैसे जून चल रहा है, आप अगले जून से पहले ज्वाइन कर लेंगे अपने डिपार्टमेंट में, आप मार्च या अप्रैल में, ठीक है, मार्च या अप्रैल तक जाके ज्वाइन कर लेंगे, ठीक, इस समय तक आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। कुछ कुछ पोस्ट में लेट ज्वाइनिंग होती है, लेकिन कुछ पोस्ट में बहुत जल्दी, मैक्सिमम पोस्ट में आप अप्रैल तक जाके ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। जून में फॉर्म आया, अप्रैल मई तक अगले साल आपके हाथ में नौकरी रहेगी, अगले साल ये फॉर्म आने से पहले आपके पास नौकरी रहेगी, ठीक है। तो ये था आपका पूरा CGL tier one, tier two, age age क्या चीज है, सब चीज आपको इसमें बता दिया मैंने, ठीक।
देखिए इसमें क्या पूछा जाता है, रीजनिंग में क्या पूछा जाता है, कैसे रीजनिंग पढ़े, कैसे मैथ पढ़े, ये सारी चीजें आपको अलग से वीडियो लाके बनाएंगे, बता देंगे, ठीक है। अब जो भी बच्चा तैयारी कर रहा है, चाहे जिसका मन है कि हाँ मुझे भी सीजीएल करना है, तैयारी करनी है, उसके लिए सबसे बेहतर रास्ता कोई है ना, जो जिसको मैं भी मानता हूं सबसे बेहतर है, आपको मैं कहता हूं देखिए इधर उधर भटकने से नहीं होगा। बहुत बड़ा Syllabus है, बड़ा सा Syllabus है, आपको एक एक चीजें करके धीरे धीरे समेटना पड़ेगा, इधर उधर के चक्कर में फंसेंगे बहुत समय लग जाएगा, ठीक है। तो सीजीएल का एग्जाम हो, सीएचएसएल हो, आप सीपीओ हो, एक बार इस बैच से पढ़ लेंगे ना, ये संकल्प बैच आपका हम लोगों ने चला रखा है SSC MAKER के ऐप पर, ठीक। आपका सबसे सस्ता बैच है, मात्र 500 में आपको ये कंप्लीट बैच मिलता है। इसमें आपको मैथ्स हो, रीजनिंग हो, जीएस हो, इंग्लिश हो, साइंस हो, सबकी लाइव क्लासेस एकदम मिलती है आपको, और सबकी लाइव क्लासेस इसमें मैथ्स मैं आपको मैं ही पढ़ा रहा हूं, ठीक है। आप एक बार पढ़ के देखिएगा, कोई भी चैप्टर ऐसा नहीं होगा जो आपको बहुत बेहतर ढंग से ना समझ में आ जाए, ठीक है। और जिसको आप एकदम करने के बाद, मैं आपको ये भी कहता हूं, अगर आप एक बार कोई चैप्टर पढ़ लिए, ठीक है, जैसे मैं अभी इसमें अलजेब्रा पढ़ा रहा हूँ इस बैच में, ठीक है, तो मैं बच्चों से कहता हूं आप अलजेब्रा पढ़ लिए हैं, आप किसी भी किताब का सवाल उठा लीजिए, आप कहीं भी किसी भी टीचर के नोट्स उठा लीजिए, किसी का पीडीएफ उठा लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, अगर आप इससे पढ़े हैं तो मैं 100% गारंटी लेता हूं, अगर कहीं से आप 25 क्वेश्चन उठाएंगे तो आराम से, अब ये आप कितना रिवीजन किए हैं इस पे मैं बता दूं, आराम से 22 से 23 क्वेश्चन लगा देंगे, ठीक है। थोड़ा सा एफर्ट और डालेंगे तो 25 क्वेश्चन के 25 क्वेश्चन तय है, ठीक। तो बहुत बेहतर ढंग से लाइव क्लासेस चलती हैं, आपको पीडीएफ वगैरह हर चीज बहुत अच्छे से प्रोवाइड किया जाता है, ठीक। तो चाहे अगले साल आपको फॉर्म भरना है, अगर कोई बच्चा सोच रहा है कि नहीं मेरा इस साल ग्रेजुएशन फाइनल है, तो फाइनल ईयर ग्रेजुएशन सबसे बेस्ट समय है, ठीक है। आपको अगले साल फॉर्म भरना है, आप आज से तैयारी शुरू करिए, ठीक। एक समय लगेगा, समय में आप तैयार होंगे, तैयार होने के बाद जब आप पेपर देने जाएंगे तो हो सकता है फर्स्ट अटेम्प्ट में आपका सिलेक्शन हो, ठीक है। पहला अटेम्प्ट जो होता है ना, चाहे पहला अटेम्प्ट आपका चाहे दूसरा अटेम्प्ट, ये दो अटेम्प्ट ऐसे होते हैं ना जब आपके अंदर बहुत एनर्जी होता है, ठीक। इसको बहुत बेहतर ढंग से आप यूज करिएगा, ऐसा ना हो कि आप जल्दबाजी में चाहे इधर उधर भटक के इस पूरे अटेम्प्ट को, अपने समय को बर्बाद कर लें, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं आपसे 8 बजे मैथ्स की क्लास में, जहां पे मैं सीएचएसएल का एग्जाम होने वाला है, तो कैसे क्वेश्चन आते हैं ये मैं करा रहा हूं, तो आप एक बार वहां पर भी आके देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चंस आपके आते हैं, ठीक है। तो 8 बजे क्लास में मिलते हैं। सीजीएल्स के लिए भी अलग से मैं क्लास स्टार्ट करूंगा, बहुत बेहतर ढंग से हम लोग पढ़ेंगे, यूट्यूब पर ही, ठीक है। प्रैक्टिस सेट वगैरह सारी चीजें करेंगे। तो आप सभी बच्चे तैयार हो जाइए, बहुत बढ़िया मौका है। 17,700 वैकेंसी कम नहीं होती है, ठीक है। मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा है। आप 7,400 वैकेंसी में मेरा सिलेक्शन हुआ था, ठीक है, और यहाँ पर 17,700, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं 2.5 गुना वैकेंसी यहाँ पे है, ठीक। क्लास में मिलते हैं।
और भी बातें क्लास में करेंगे, आपके मन में कोई भी डाउट होगा कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं रिप्लाई दे दूंगा, ठीक, वीडियो के माध्यम से, चाहे कमेंट बॉक्स में ही रिप्लाई मिल जाएगा। ठीक है, आठ बजे क्लास में आइए, मिलते हैं आप सभी से, तब तक सभी बच्चों को नमस्कार, जय हिंद।
एक शानदार ओहदा, उम्दा काम, एक जबरदस्त रुतबा, एक अनोखी पहचान। आपके पास भी है इन सभी पदों को प्राप्त करने का एक सुनहरा अवसर, जिसमें आपको मिलते हैं सीबीआई, इनकम टैक्स मंत्रालय जैसे बेहद ही शानदार पद।
आप सभी को एसएससी सीजीएल में 100% सिलेक्शन दिलाने का संकल्प लिए हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए संकल्प बैच, जिसमें आपकी सभी क्लासेस एकदम बेसिक से चल रही हैं। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का संकल्प बैच और दे अपने सपनों को एक नई उड़ान। अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करिए SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर।